जी है चिम्शी कार्यकाले में भात्य जनतापार्टी के पाश्चत उंत्वारखी गई घहराव की कार्यवादी की विद्याग दानम खैतबाद दिवजन के पाश्चत विजह रेडी बच्सना की उन्होंने बाजपार परदाशों की मांग की कि वे अपना त्याग पद रेकर अपनी गल्दी के लिए माफी मांगे हैं खैतबाज विदान सबाक्षेत्र के विधायक दानम नागेंदर ने आज क्षेत्र से संबंदी कल्यान लक्ष्मी तथा शादी मुबारक योजना के चेक लाभारतियों में वितरित किये इसी मौके पर दानम नागेंदर ने कहा कि भारतिये जनतापार्टी के पार्शद रहकर मेर के चेंबर में तोड़ फोल मचाना बहुत ही हीन कारवाई है इसी संदर में TRS पार्टी की पार्शद विजयारेड़ी ने बताया कि इस घटना पर न्याई कारवाई होगी उन्होंने कहा कि एक पवित्र सदन पर भारतिये जनता पार्टी के पार्षदों ने सम्मान एवं आधर की भावना ना होने से यह शोचनिय कारवाई की है उन्हों ने कहा कि ऐसे लोगों को अयोग की घुशित करने की आवश्यक्ता है जनता पार्षदों ने सम्मान एवश्यक्ता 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 है पोचारम स्रीनिवास रेड़ी ने अपनी नियमित स्वास्त जांच के लिए बुद्वार के सायं अस्पताल में भरती हुए इसी संदर में उनकी कोविड जांच की गई जिसमें उनकी कोविड रिपोर्ट पाजिटिव पाई गई कोरोना की पुष्टी के बाद पोचारम स्रीनिवास रेड़ी ने बात करते हुए बताया कि वरतमान समय में वे पूरी तरह से स्वस्त हैं उन्होंने कहा कि किसी को मेरे संबन में डरने की आवश्यक्ता नहीं है ग्यातव्य है कि हाल ही में पोचारम स्रीनिवास रडडी के पुत्री का विवा हुआ था संभवतावे उसी समय किसी के संपर्क में आये होंगे उन्होंने लोगों से कहा कि विवा के समय जो जो लोग मेरे संपर्क में आये हैं उन्हें भैभीत होने की आवश्यक्ता नहीं है नगर के सूप्रसित नहेरो वन्योप्रानी उद्गान में सीयों की पिंज्रे की सुरक्षा व्यस्ताएं और भी साक्षित हो गई हैं पिंज्रे की सुरक्षा दिवारों पर कोई न व्यक्ति न चड़ने इस प्रकाल की उंचे ग्रिल्स लगा दिये गए हैं ग्यातव्य है कि एक दिन पहले की सर निवासी साई कुमार ने सिम्हों के पिंज्रे की प्रहरी दिवार पर चड़कर काफी हलचल मचाया था इस कारण सिम्हों के पिंज्रों के पास अब उंचे उंचे ग्रिल्स लगाने के साथ-साथ वहाँ पशुपालकों, पशुस्वम्रक्षकों तथा सीवी सी टीवी कैमरों द्वारा निगरानी बढ़ा दी गई है जूपार्क में वन्नी विभाग के अजिकारियों द्वारा आयोजित समिक्षा बैठक में क्यूरेटर राजश्वर, डिपुटी क्यूरेटर नागमणी ने सुरक्षा कारवाईयों की जानकारी दी क्यूरेटर ने जूपार्क आने वाले सहलानियों से अपनी सतर्कता एवं सुरक्षा बरतने का आगरह किया है इस बात पर S. प्रवीन कुमार ने कहा कि उन्हें विश्व विध्याले के उद्पन समस्यों पर ठ्वीट किया है आर एस प्रविन कुमार ने इसी संदर्व में कहा कि उस्मानिया विश्वी विध्याले के किसी भी विभाग में अध्यापन स्टाफ की संक्या परियाप्त एमों पूर्ण नहीं है यहाँ विध्यार्टियों को पढ़ाई के लिए पुस्तकाले वाचनाले तता छात्रावासों में कम से कम रीडिंग रूम भी उपलब्द नहीं है उन्होंने बताया कि छात्रावासों में रह रहे विद्यार्थियों को मेस भोजन खर्च प्रती दिन 50 रुपई की दर से दिया जा रहा है जबकि जेलों में रहने वाले कैदियों को 68 रुपई 50 पैसे प्रती दिन की दर से दिया जाता है उन्होंने कहा कि विद्ध्यारतियों के भोजन खर्च से कैदियों के भोजन खर्च अधिक होना या बहुत ही शोचनी ये बात है उन्होंने इस संबन में सरकार द्वारा एवं विश्व विद्ध्याले प्रशासन द्वारा आवश्यक कदम उठाने की मांग की तो, मत्तमुर्ट नातो अंस्ट वन्यना पास को अग्ति भल सुम्य नाकोसम बीजिस तानगी कोुछ। तच्छी को अन्यवादेते नातो रिख भूल सुम्यर्दो जो लोइन समयने नाकोसम बिच्छ इस्ताने को, हुछ। तो अपर ज़ने दो अबर एनने इनोसिमुटस अजने हैं तो इक में चुच्ट उस्तुने ने अब कालेज लो पीजी कुंडेश घास्तरू तव पी अज़ जय जास्तरू तव तव पूमूड ज़को दूस्तरु कोंद अबने तमूचर अधिन लाग। बड़ा अयोगिंस सबस्क्राइब कर दो कोन्द मन फन्दी स्रेइंग उन्ध पने हम उन्द में क deixa दो को इसकी उत्य म exactly पर यिपा earth सोब्सक्रार अकर से गाश्चली रूफ हालें तो कि को сокstart शर्ण पर तो इसा अखेकर फार हूएव उस एकार ना 20 तारी के भीतर ऑनलाइन सेल्फ रिपोर्टिंग साहित कॉलेजों के स्वें तवारा रिपोर्ट करना होगा। बताया कि 24 नॉवंबर को जारी की जाने वाली अलाट्मेंट सुची 25 नॉवंबर को जारी की गई है और 26 नॉवंबर के पूर्व सेल्फ रिपोर्टिंग की सुविधा दी गई है जो अन्याय पूर्ण है विध्यारतियों ने बताया कि इस अवधी को नियूंतम और दो दिन पड़ाया जाना चाहिए जिससे दूर दराज से आने वाले विध्यारतियों को राहत एवं सुविधा मिल सके बैते हुए रोजमेरी की खात पदाटों के साथ ही साख सब्जेयों की दाम आसमान को चूर रहे हैं ऐसा लगता है गट कुछ दिनों से साख सब्जेयों की दाम मार्केट सूत्रों का कहना है कि स्थानिय उत्पादन आने तक यही दाम चलने की संभावनाए है आज साख सब्जेयों के दमों पर उपल सब्जी मार्केट से हमारे सिटी विजन प्रतिनी धी कुमार की विशेश रिपोर्ट अमानें परस्तितिलों लेधू किलो रोंडे किलो लो कोने खुर गायलो तक यही दाकिलों पाव किलों कोंटू नारू रान उन्न रोजुल्ले खोड़ा कुरगाल रेटलु पिरिगा आवकाश हम उन्ने मार्कर वार्गाल चेबुत्तु नाई अधर उपकोल लोगोनी कुरगाल मार्केटला उन्नाम। इकड़ रेटलु एविधांगा उन्नाई इकड़ा उन्ना विन्नोगादारलु कोनुगोल लोगोनी कुरगाल आटिक तेल्सकुन्दाम। ये टामले नम एन्तक्वरे टंधम। इन्न तक्वरेटम। इन्न पादरुपल एक्ड़ एकड़ उन्नाई टमाटे नोट पदि रूपयल पहें जोत्तुनार। एननी कोनाल अन्टे वक सारी इपन्दिका हुँदु पट्टु मरी वाल्डु मट्ट केंजिया याला वालके दिलीयाल। गानी मनके इंकोंच तगी ते भागुँदु इंधि इंधि रेट लुग आखुँदु मरी मनके प्रत्यों काइटम 60 प्लेसे उन्टु निजामबाट स्थान या निकियों के मलसी के रूप में कवलकुंटा कविता के सर्व समीती में चूनी गए है कविता के सर्व समीती में चूने जाने पर उनकी एक प्रशन सकने अनुकी डंग से अपनी शुब कामनाय दी हैं इसे जन सामिन या देख सकते ही में बढ़िंगे हैं निजामाबाद से संबद्ध टियारे स्नेता साई प्रसाद ने मलसी कविता को कुंड़पोचमा रिजेर्वेर के पास से पारा ग्लाडिंग द्वारा एक भारी फ्लेक्सी उड़ा कर अलग ही अंदाज में अपनी शुब कामनाय दी साई प्रसाद ने कविता की 40 फीट उंची फोटो के साथ डिजाइन की गई फ्लेक्सी को आकाश में उड़ा कर कविता के प्रती अपने संबान की भावना को वेक्त किया है इस दिरुश्य को लोगों ने काफी दिल्चस्पी के साथ देखा और इस प्रयास की सरहाना भी की है तेल्गोरी संपार्टी के नेता नारव चंदरबाव नाईडू ने मांग की कि आंदर प्रदेश के बड़ी बार पीरती किसानों की बार के पैसले बरबाद हो जाने के कारण उन्हें मो आवजार रीच दी है आज सुर्पती के आयुजित मीडिया समेलन के संभौधित करते हुए चंदरबाव नाईडू ने सरकार की लापरवाही का विविरन दिया है चंदरबाव नाईडू ने कहा कि आंदर प्रदेश में बार के कारण 63 लोगों की जान गई है और कई लोग बार के पानी में भग कर लापता हो गए है इन सब के लिए केवल राज सरकार ही लापरवाईयों की मुख्य कारण है उन्होंने बताया कि पानी में भग कर लापता हुए लोगों का आज तक कोई पता नहीं चल पाया है चंदरबाव नाईडू ने कहा कि बार के कारण पेजल उपलब्द नह होने से कई खेत्रों की जनता खासी तकलिफों एवों समस्याओं का सामना कर रही है उन्होंने बताया कि मदद एवों राहत साहता के लिए लोगों के फोन करने पर अधिकारी फोन करने वालों पर क्रोधित होकर उनके साथ गाली गलोज भी कर रहे हैं उन्होंने राज्य सरकार से मांग की कि उन उन खेत्रों में सरकार तत्काल मौलिक सुविधाय उपलत करवाएं तथा किसी प्रकार के कोई संक्रामक रोग ना फैले उनकी रोग थाम के भी कदम उठाएं उन्होंने सभी बाड प्रभाविक छेत्रों में मेडिकल कैम्प आयजित करने की भी बात कही चंद्रबाबुन आयडू ने बताया कि सबसे बड़े चक्रवात हुद हुद में 21 तितली चक्रवात में 16 लोगों की मौत हुई थी लेकिन इस बाड में इतनी भारी संख्या में मौते होना और लोगों का लापता होना यह गहरी चिंता की बात है इन सबके लिए सरकार की लापरवाईयां ही मुख्य कारण है नोटिफई चेएडवं मरो लंदन्नी इप्पडु वालंटेरल पेट्ट्यार वेट्ट्यार वेवस्ता कोत्तका यावई इनलकेन वालकोड एम समाच्यार विच्चारों गाडु ओनली नोस एक अपपड़ु वूर्ल वुण्डे इरिगेशन दिपॉर्ट्पेंट रिविन्य दिपॉर्ट्पेंट पोरिष दिपॉर्ट्पेंट नेरिग एंडी बलवन्तेंगा आ वूर्ल वूंडेवान वुड़ सुरश्चित प्राप्तालोंग तरल्ली स्थार अधि फटमेंटल प्रिंसिपल, there is a disaster management manual, अंधुलोग निये नुन्नप्पुडोग सारी इदेमारी अरिके नी वेन्ने उच्चिन तरवात, उदुध उच्चिन तरवात, मन्ली आ disaster management नी, अम्यन्वल नी, रिवय जैसा, आलांटि दी बुध्धिगा चेकुंडा प्रजला पापान गुजली पिट्यार, नासी रखों पनलू जैसा, पिंचा लोगानी, अन्नमय लोगानी, नासी रखों पनलू जैसा, इंको का पक्काना, असेट्स management, इस माँ के उन्नी तारिक में कर पाजले के चैरू नदी भार के कारण उफान के साथ बही, जिसमें गुलेरु ग्राम के बाद फस गया है, इस समय के ग्राम के संबन द्याई नामक, महिला अपने पती शेक राशित के तलाश कर रही है, उसका पती ग्राम के आकर घर पहुंचते बिना बाद ही प्रवा में अपने पती का पता लगाने 45 वर्षी आईशा पूरे कडपा जिले में रोते हुए घूम रही है, वास्तों में इस महिला के साथ क्या हुआ, एक और बाद की तीवरता वहीं दूसरी और अपने घर पहुंचने की लगन, इस बीच और दस कदम डालते ही उसका गंतव्य आश बेतावनी भी दिया, बाड के पानी में पूरी तरह डूप चुकी सडकों पर एक छोटा सा छेद रशीत को दिखाई नहीं पड़ा, उसने एक कदम आगे बढ़ाया कि उसी क्षण तेज बाड के रस्तार में वह भयकर लापता हो गया, इसके बाद बारिश शान्त हुई, बाड की रस्तार भी थमी, लेकिन आईशा का पती रशीत घर नहीं पहुंचा, इसके बाद से आईशा ने मानो पागल जैसा वेवार करते हुए, मेरे पती का कोई पता नहीं चला, मेरा पती कहा है, आखिर हुआ क्या है, कोई तो कुछ बताए, या फूसते हुए, वह पू उन में से आईशा का परिवार भी एक है, गौर तलब है कि जब आईशा का पती बाड में फंसा हुआ था, उसी समय उसने आईशा को फोन कर अपने घर आने की बात कहते हुए, अपने सुरक्षित होने की जानकारी दी थी, आईशा के दिल में यही बात समाई हुई है, जो तड़पा रही है आईशा ने लोगों को बताया कि वह उसके पती के मिलने तक अपनी तलाश जारी रखेगी पिछ्री जातियों की जगना का मांग को लेकर केंद्र सरकार से की गई मांग पर आलुपतेश के मुख्यमंत्री वायस जगन निवधान सभा में एक प्रस्ताफ पेश किया जिसे पेश्वी जाति के संगों के नेताओं ने हर्ष प्रकट कर हिया है इस मौके पर उन्होंने जगन से उनके चेंबर में मिलकर उन्हें निन्नाय पर आभाव्यक्त करते हुए मुख्यमंत्री का शॉल ओड़ कर सम्मान किया पिछिडी जातिं संग के नेताओं द्वारा किए संमान पर मुख्यमंत्री जगन idoहन रिड्डी ने शंगों के पृति आभार वेक्ति किया उन्होंने कहा कि उनकी सरकार पिछिडी जातिं केकंल्यान मों विकास के पता की मौत हो गई पुलिसंद्य इस पाह हत्या की मामला दाशकर आगे की चांच कर रही है इस संद्य हास्पध हत्या मामले को लेकर कई प्रकार के संद्य व्यक्त किये जा रहे हैं हैं एदरबाद के सीनगर कॉलनी में रहने वाली गाई का हर्णी राव का परिवार गत एक स साथ क्या हुआ होगा बैंगलूर में रेलवे लाइन पर हर्णी राव के पिता का शव पढ़ा हुआ मिला पुलिस ने पहले इसे आत्म हत्या का मामला समझा था लेकिन शव के गरदन सहिच शरीर के अन्य हिस्सों में गंभीर गाउ दिखाई पढ़ने से पुलिस ने इसे ह सेलवे ट्रेक के आसपास लगे सभी CCTV कैमरों को खंगालते हुए मामले की जाच परताल कर रही है